नमस्कार आप देख रहे हैं देश्वान यूज और नहीं हूँ आपके साथ मार्क आशीद पटना से एक बड़ी खबर आ रही है आज महाश्ट में किये दिन दोपर में जम करके आंधी और बारिश हुई और जिसके कारण पटना के डागमंगला चौराहे के पास एक पांडा का तोरण द्वार भरभरा करके गिर गया हाला कि किसी तरह की हताहत नहीं हुई लोग बच गये लेकिन एक आटो उसके चपेट में आ गया लेकिन अच्छी बात ये रही कि आटो में कोई सवारी नहीं थी डागमंगला चौराहा और कोत्वाली थाना के बीच में पेट्रोल किसी की हताहत होने की सुचना नहीं है लोग बच गए और एक अच्छी सूचना ये भी है कि मुर्वी किसी तरह का छती नहीं पहुचा हुआ है जो कि मुर्ती पांडाल में था और ये मामला तो रंगवार का है और उस से बस इतनी ही फज्यता हुई है कि स्वाग जाम हो गय पिछले दिनों मौसम विभाग के सूछना के अनुसार देशवाल भारी बारिष की आसार एंपर होग लोग अपनी सुरक्षा का ख्यार रखी प्रणाम बंगला चौरह website और कोत्वाली थाना के बीच में पेट्रोल पम के पास बना हुआ पांडाल और वहां पे तोरंडवाड तोरंडवाड तूट करके गिर गया भारी वारिवारिश के कारण और कुछ तो नहीं हुआ लेकिन सड़क जाम हो गई आतायाद बाधित होने लगी अस्थाने लोगों ने फॉरन लग करके बास बल्ले को हटाना शुरू किया तो अग्तक के लिए बस यही तक फिर मिलते हैं नहीं मुते हैं सरोकारों के साथ तब तक देश्वानी उस देखते वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दवाना न भूलें